नमस्कार दोस्तों, nifty और banknifty analysis की डेली वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कल के ट्रेडिंग सेशन 6 फरवरी के लाइव मार्केट में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स nifty और bank nifty में रहने वाले हैं। साथ में कुछ इंट्राडे ब्रेकआउट stocks भी देखेंगे जिनमें आप कल के लाइव मार्केट में ट्रेड करके और प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। साथ ही हमारा telegram channel ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में कोई भी लर्निंग सेटअप रहता है वो हम आपके साथ में शेयर करते रहते हैं। चलिए देखते हैं सबसे पहले bank nifty इंडेक्स को एंड उसके बाद में हम देखेंगे nifty 50 एंड कुछ intraday breakout stocks. Bank Nifty का डेली टाइम फ्रेम में चार्ट ओपन कर रखा है और एक बार हम लोग देखते हैं कि डेली टाइम फ्रेम में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए रहने वाले। सबसे पहले देखिए दोस्तों, bank nifty की जो प्रीवियस कैंडल है वो दो कैंडल आपको यहाँ पे पॉजिटिव देखने को मिल रही है, ग्रीन कलर में देखने को मिल रही है। और फाइनल जो क्लोजिंग आई है दोस्तों वो इकतालीस पाँच सौ के आसपास में bank nifty ने क्लोजिंग की है। तो कहीं ना कहीं मार्केट दोस्तों ऊपर की साइड में जाने के लिए ट्राई कर रहा है। एक डबल टॉप डबल बॉटम बनाने के बाद में नीचे की साइड में बनाने के बाद में ऊपर की साइड में जाने के लिए मार्केट कहीं ना कहीं ट्राई कर रहा है। और ऊपर की साइड में जो हमारा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन रहने वाला है वो रहेगा दोस्तों बयालीस हज़ार का। जो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बजट वाली कैंडल ने यहाँ पे हाई लगाया था ऊपर की साइड में, ये हमारा रेजिस्टेंस जोन है जो प्रीवियस दिनों में यहाँ पे मार्केट ने देखिए सपोर्ट लिया था और यहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है। तो 42,000 का इंपॉर्टेंट लेवल्स हमारे लिए रहने वाला है। यदि 42,000 को ऊपर की साइड में ब्रेक करता है तो फिर हम यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन में अच्छी खासी क्वांटिटी में ऊपर की साइड में ट्रेड कर सकते हैं। और उसके बाद में हमारा जो डेली टाइम फ्रेम में टारगेट रहने वाला है दोस्तों वो रहेगा 43,000 का। ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन इस एरिया के आसपास में हमारा रहने वाला है। सो दोस्तों आपको समझ में आया। और सपोर्ट जोन की बात करें तो डेली टाइम फ्रेम में हमारे लिए सबसे पहला सपोर्ट रहेगा दोस्तों चालीस हज़ार का। इसके नीचे में डेली टाइम फ्रेम में अगर कोई भी कैंडल क्लोजिंग देती है तो फिर हम लोग यहाँ पे सेलिंग साइड के लिए भी जा सकते हैं। चलिए देखते हैं एक बार इंट्राडे में हम लोग किस तरीके से bank nifty इंडेक्स में ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों हमने 15 मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे ओपन कर लिया है और मैं दोस्तों आपको काफ़ी दिनों से बता भी रहा हूँ कि अगर मार्केट को ऊपर जाना है, देखिए bank nifty और मार्केट पूरा अभी फिलहाल करेक्शन के जोन में थोड़ा सा डाउन चल रहा है, तो अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो इस तरीके से देखिए नीचे की साइड में एक बॉटम बनाया, ऊपर की साइड में फिर से एक स्विंग हाई बनाया, उसके बाद में फिर से एक लो बनाया और मार्केट देखिए हाई एंड लो के फॉर्मेशन में ऊपर की साइड जाने के लिए ट्राई कर रहा है। तो मैंने आपको बताया भी था कि अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो हो सकता है कि आपको एक डब्लू टाइप का पैटर्न मार्केट में देखने को मिल सकता है, जो एक ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न माना जाता है, जिसको आप लोग यहाँ पे फॉर्म होता हुआ देख सकते हैं। इस पैटर्न में मार्केट ऊपर जाने के लिए ट्राई कर रहा है। तो हम देखते हैं दोस्तों इंट्राडे में आप लोग किस तरीके से कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर मार्केट देखिए फ्लैट ओपन होता है, जो आज की यहाँ पे क्लोजिंग है, इसके आसपास में मार्केट ओपन होता है तो सबसे पहला रहेगा आपके सामने ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस जोन रहेगा दोस्तों। आप लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं, आपका बाइंग साइड में रेजिस्टेंस जोन रहेगा दोस्तों बयालीस हज़ार का लेवल, जहाँ पे मार्केट ने रेजिस्टेंस लिया है और प्रीवियस मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था। तो अगर आप लोगों को फ्लैट ओपनिंग देखने को मिलती है इसके आसपास में, जैसे यहाँ पे क्लोजिंग के ऊपर सस्टेन करता है मार्केट, तो आप लोग बाइंग साइड के लिए जाएंगे और आपकी जो आपका टारगेट रहेगा दोस्तों बयालीस हज़ार का, और मार्केट बयालीस हज़ार से रेजिस्टेंस है वो ले सकता है। यदि मार्केट बयालीस हज़ार के आसपास में आता है और कोई भी आपको नेगेटिव कैंडल देखने को मिलती है, जैसे कि आपको कोई भी फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में डोजी कैंडल देखने को मिलती है, यहाँ पे ऊपर की साइड में आपको एक कोई भी शूटिंग स्टार देखने को मिलता है, तो आप लोग उसका लो ब्रेक करते ही सेलिंग साइड के लिए आ सकते हैं। ऊपर की साइड में उसको आप लोग स्टॉप लॉस एंटर करके और आप लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग है वो कर सकते हैं। अगर मार्केट देखिए फ्लैट ओपन होने के बाद में बयालीस हज़ार के आसपास में कुछ देर के लिए टाइम बिताता है, बयालीस हज़ार के आसपास में टाइम बिताने के बाद में अगर आप ऊपर की साइड में ब्रेक करता है तो फिर आप लोग यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं और अच्छी खासी क्वांटिटी के साथ में आप लोग इस रेजिस्टेंस जोन के ब्रेकआउट पे ट्रेड कर सकते हैं। ऊपर की साइड में आप लोग बयालीस दो सौ पचास, बयालीस पाँच सौ ये टारगेट आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। अगर मार्केट किसी भी रीजन से गैप अप ओपन होता है तो आप लोग वेट कीजिएगा, या तो मार्केट बयालीस हज़ार के आसपास में जाता है फिर आपको सेलिंग देखने को मिलती है तो आप लोग सेल कर सकते हैं, या फिर मार्केट बयालीस हज़ार के आसपास में कहीं ओपन होने के बाद में देखिए कोई भी आपको नेगेटिव कैंडल देखने को मिलती है तो आप लोग यहाँ पे सेलिंग साइड के लिए आ सकते हैं और आज की जो क्लोजिंग है यहाँ तक आप लोग यहाँ पे प्रॉफिट है वो बुक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे नीचे की साइड में एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है जिसमें मार्केट ने काफ़ी बार सपोर्ट लिया। देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे सपोर्ट लिया है और यहाँ पे सपोर्ट लिया है। तो आप लोग वेट कीजिएगा, इस तरीके के फॉर्मेशन में मार्केट यहाँ पे ऊपर की साइड में जा रहा है, इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की साइड में जा रहा है, या फिर इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है तो फिर आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा डाउन साइड में प्रॉफिट बुकिंग है वो कर सकते हैं। बट आप लोग नीचे की साइड में फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम में ये ट्रेंड लाइन आप लोग ज़रूर ड्रॉ कर सकते हैं और इसके सहारे आप लोग समझ सकते हैं कि मार्केट देखिए नीचे की साइड में बॉटम बनाने के बाद में इस तरीके से एक हाई एंड लो के फॉर्मेशन में ऊपर की साइड में ट्राई कर रहा है। देखिए मार्केट ने यहाँ पे एक स्विंग हाई बनाया, स्विंग लो बनाया, स्विंग हाई बनाया, स्विंग लो बनाया और उसके बाद में यहाँ पे एक स्विंग हाई बनाने के बाद में स्विंग लो जरूर बनाएगा और फिर उसके बाद में ऊपर की साइड में जाएगा। तो इसको आप लोग इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। अगर मार्केट देखिए थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होने के बाद में आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिएगा। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, होता है और उसके बाद में जो इकतालीस हज़ार का लेवल है ये एक हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इकतालीस हज़ार का ये जो लेवल है यहाँ पे मार्केट ने प्रीवियस दिनों में देखिए यहाँ पे सपोर्ट लिया है, इसके अलावा यहाँ पे भी मार्केट ने सपोर्ट लिया है और मार्केट देखिए इसको ब्रेक किया है, यहाँ से इसको ब्रेक किया था तो यहाँ पे एक रीटेस्ट का भी यहाँ पे कंफर्मेशन हमारे को यहाँ पे देखने को मिला था, जो हमारे को यहाँ पे एक रेड कैंडल में देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं इकतालीस हज़ार का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है इकतालीस हज़ार के आसपास में आने के बाद में थोड़ी देर के लिए यहाँ पे पोज लेता है, टाइम बिताता है और उसके बाद में नीचे की साइड में ब्रेक करता है, तो आप लोग यहाँ पे सेलिंग साइड के लिए आ सकते हैं। और आपका नेक्स्ट टारगेट रहेगा दोस्तों चालीस हज़ार सात सौ अस्सी के आसपास में, क्योंकि यहाँ पे एक प्रीवियस रेजिस्टेंस जोन था, यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है, तो चालीस हज़ार सात सौ अस्सी के आसपास में फिर से मार्केट आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा सा इकतालीस हज़ार के आसपास में टाइम बिताता है, उसके बाद में ब्रेक करता है, तो फिर आप लोगों का टारगेट यहाँ पे चालीस हज़ार सात सौ अस्सी या फिर चालीस हज़ार आठ सौ का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। अगर मार्केट ज़्यादा बड़ा गैप अप या फिर गैप डाउन ओपन होता है तो लाइव मार्केट में जो भी प्राइस सेक्शन बनेगा उसकी अपडेट आपको telegram channel पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। आप लोग हमारा telegram channel है वो ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें हैं वो सीखने को मिल जाएगी। सिंपल है दोस्तों Banknifty की एनालिसिस। चलिए देखते हैं हम लोग या एक बार हम लोग nifty फिफ्टी इंडेक्स में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि डेली टाइम फ्रेम में हम लोग किस तरीके से देख सकते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है और उसके बाद में हम लोग देखेंगे इंट्राडे में हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। सो आप लोगों को देखने को मिलेगा दोस्तों nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी देखिए प्रीवियस दो कैंडल आपको ग्रीन देखने को मिल रही है और कंटिन्यू मार्केट यहाँ पे फिर से ऊपर जाने के लिए ट्राई कर रहा है। डेली टाइम फ्रेम में भी देखने को मिलेगा दोस्तों मार्केट फिर से उसी जोन के आसपास में आ चुका है जहां से मार्केट ने देखिए इस जोन से मार्केट ने यहाँ पे ब्रेक डाउन किया था। ये मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन था और मार्केट ऊपर गया एंड इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पे ब्रेकआउट कर दी थी और उसके बाद में एक देखिए डबल बॉटम यहाँ पे आपको नीचे की साइड में डबल बॉटम बनाया और उसके बाद में मार्केट ऊपर की साइड में जाने के लिए ट्राई कर रहा है। और nifty फिफ्टी इंडेक्स में दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो रेजिस्टेंस जोन रहेगा वो रहेगा अठारह हज़ार का। जो बजट वाली कैंडल है उसने यहाँ पे हाई बनाया था, तो अगर मार्केट अठारह हज़ार के ऊपर में कोई भी कैंडल क्लोजिंग देता है तो उसके बाद में आपके लिए टारगेट रहेगा दोस्तों अठारह हज़ार दो सौ का लेवल। ये एक रेजिस्टेंस जोन है और यहाँ पे भी रेजिस्टेंस जोन है, तो मार्केट इसके ऊपर में कल के दिन क्लोजिंग देता है तो फिर मार्केट यहाँ पे बुलिश हो सकता है और ऊपर की साइड में आपको अच्छी खासी क्वांटिटी में ट्रेड करने का मौका मिल सकता है। नीचे की साइड में इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो nifty फिफ्टी इंडेक्स में डेली टाइम पे डेली टाइम फ्रेम में सत्रह हज़ार चार सौ का इंपॉर्टेंट हमारे लिए सपोर्ट रहेगा। अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे फिर से सेलिंग के लिए रेडी रहेंगे। चलिए देखते हैं इंट्राडे में हम लोग किस तरीके से nifty फिफ्टी इंडेक्स में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। दोस्तों हमने 15 मिनट का टाइम फ्रेम यहाँ पे ओपन कर लिया है और सेम आपको देखने को मिलेगा जो मैंने आपको Banknifty में बताया है, सेम उसी तरीके से आपको ऊपर की साइड में देखिए nifty ने हाई बनाने के बाद में यहाँ पे एक बॉटम बनाया, ऊपर की साइड में फिर से एक स्विंग हाई बनाया, उसके बाद में फिर से एक बॉटम बनाया और कंटिन्यू हाई एंड लो के फॉर्मेशन में ऊपर की साइड में जाने के लिए ट्राई कर रहा है और डब्लू टाइप का पैटर्न आपको nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी देखने को मिल रहा है। सेम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और दोस्तों मार्केट देखिए ऊपर की साइड में यहाँ पे स्विंग हाई बनाने के बाद में ये जो स्विंग लो बनाया है, यहाँ पे बॉटम बनाया है, उसके बाद में market continue swing high and low के फॉर्मेशन में ऊपर जा रहा है। देखिए यहाँ पे स्विंग लो बनाया है, ये स्विंग हाई बनाया है, ये स्विंग हाई बनाया है, स्विंग लो बनाया है और यहाँ पे स्विंग हाई बना चुका है। और अब मार्केट इस ट्रेंड लाइन के आसपास में एक स्विंग लो बनाएगा और उसके बाद में ऊपर की साइड में ट्राई करेगा। तो अगर मार्केट देखिए यहाँ पे स्विंग हाई बनाने के बाद में इस ट्रेंड लाइन के आसपास में आता है तो आप लोग इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन बना लीजिए, उसके ब्रेकआउट पे आप लोग ऊपर की साइड में बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। तो अगर मार्केट देखिए गैप डाउन ओपन होता है तो फिर आप लोग थोड़ा सा प्राइस सेक्शन का वेट कीजिएगा, या फिर मार्केट 17,780 के आसपास में, ये प्रीवियस एक रेजिस्टेंस जोन है और यहाँ पे सपोर्ट जोन है और ये एक रेजिस्टेंस जोन है, तो ये मार्केट इस जोन को मार्केट है वो काफ़ी दिनों से रेस्पेक्ट कर रहा है, तो इसको आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिएगा। यदि मार्केट कहीं पर भी ओपन होता है तो 17,770-80 के आसपास में ये जो मैंने एक येलो कलर में यहाँ पे कुछ जोन ड्रॉ कर रखा है, ये हमारा इंपॉर्टेंट जोन है वो रहने वाला है। यहाँ से मार्केट फिर से सपोर्ट लेके और ऊपर की साइड में जा सकता है। अगर मार्केट देखिए यहाँ पे थोड़ा सा फ्लैट ओपन होने के बाद में आज का जो प्रीवियस लो हाई बना हुआ है इसको ब्रेक करता है तो फिर आप आपके लिए जो टारगेट रहेगा वो रहेगा दोस्तों 17,970 का टारगेट रहेगा, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, प्रीवियस भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं मार्केट जो रेजिस्टेंस लेगा, रेजिस्टेंस के लिए मार्केट का जो जोन है दोस्तों 17,970 के आसपास में रहेगा। यहाँ पे मार्केट फिर से रेजिस्टेंस लेके और एक छोटा सा पुल बैक मार्केट यहाँ पे ले सकता है अगर nifty फिफ्टी इंडेक्स यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है। अगर गैप अप ओपन होता है तो फिर आपको हो सकता है कि छोटी सी आपको सेलिंग देखने को मिल सकती है। आज की जो यहाँ पे कैंडल है क्लोजिंग वाली, यहाँ तक आपको सेलिंग भी देखने को मिल सकती है, या फिर मार्केट आपको इसी ट्रेंड लाइन पे कहीं ना कहीं सपोर्ट लेता हुआ देखने को मिल सकता है। तो nifty फिफ्टी इंडेक्स में भी दोस्तों हमारा सिंपल सा व्यू है जो मैंने आपके साथ में शेयर किया है। चलिए देखते हैं best intraday stocks जिसमें आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करके और प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। फर्स्ट हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों एशियन पेंट लिमिटेड का, जो आप भी देख सकते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखिए ऊपर की साइड में मार्केट ने यहाँ से देखिए कुछ देर के लिए यहाँ पे टाइम बिताया था एंड यहाँ से अच्छी खासी आपको सेलिंग देखने को मिली थी। तो ये एक इंपॉर्टेंट सप्लाई जोन है दोस्तों, और इसी के सामने मार्केट ने देखिए यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है और कंटिन्यू दोस्तों इसी जोन के आसपास में इसने यहाँ पे फिर से क्लोजिंग दी है। तो कहीं ना कहीं मार्केट यदि फ्लैट ओपन होता है मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होने के बाद में इसको ब्रेक करता है 2780 के लेवल को। ये जो हमारा रेजिस्टेंस जोन है ये इसको ब्रेक करता है, ऊपर की साइड में सस्टेन करता है, तो फिर आप लोग बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं। 2820 का आप लोग यहाँ पे मैक्सिमम टारगेट है वो रख सकते हैं। 2780 के ऊपर में मार्केट यहाँ पे सस्टेन करने पे आपको बाई करना है। ध्यान रखिएगा, अगर मार्केट यहाँ पे फ्लैट ओपन होने के बाद में थोड़ा बहुत यहाँ पे पॉज लेता है 2780 के आसपास में, फिर ब्रेक करता है, तभी आप लोगों को बाइंग साइड के लिए जाना है। अगर मार्केट डायरेक्टली यहाँ पे फ्लैट ओपन होने के बाद में सीधे फ्लो में मार्केट ऊपर जा रहा है तो आपको इसको अवॉइड करना है। फ्लो में मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो ऊपर जाने के बाद में जैसे ही लेवल यहाँ पे रीटेस्ट करता है तो इस आपको रीटेस्ट वाले जोन में आपको एंट्री करना है, छोटा सा स्टॉप लॉस एंटर करना है। देन आप लोग यहाँ पे वन रेशियो टू में टारगेट प्लान कर सकते हैं। सेकंड हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों एक्सिस बैंक लिमिटेड का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल टाइम ऊपर की साइड में देखिए रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल रहा है और इस रेजिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट आपको मंडे के सेशन में देखने को मिलता है, तो आप लोग यहाँ पे ट्रेड में एंटर कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा मार्केट की ओपनिंग इस रेजिस्टेंस जोन के नीचे होनी चाहिए, फिर इसका ब्रेकआउट आना चाहिए। वैसे दोस्तों यहाँ पे तीन कैंडल आपको यहाँ पे इसी जोन के नीचे में देखिए यहाँ पे पॉज लेती हुई देखने को मिल रही है, तो मार्केट ने कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा सा टाइम बिताया है, इसकी वजह से इसमें ब्रेकआउट ऊपर की साइड में आपको देखने को मिल सकता है। तो आप लोग यहाँ पे आठ सौ चौरासी के ऊपर में बाई कर सकते हैं, आठ सौ पंचानवे यहाँ पे आप लोग दस रुपये का टारगेट प्लान कर सकते हैं। थर्ड हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों BPCL Bharat petroleum corporation limited का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बहुत ही अच्छे पैटर्न में, चैनल पैटर्न में चल रहा है। ऊपर की साइड से इस तरीके से देखिए हाई एंड लो के फॉर्मेशन में नीचे की साइड में चल रहा है। नीचे ये सपोर्ट जोन है, यहाँ पे सपोर्ट है और यहाँ पे सपोर्ट है। ऊपर में देखिए काफ़ी बार यहाँ पे रेजिस्टेंस भी ले चुका है। इस तरीके का कोई भी जब चैनल पैटर्न चलता है उसका ब्रेकआउट हाई चांसेस है, ऊपर की साइड में आपको ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। तो कल के सेशन में अगर मार्केट देखिए इस ट्रेंड लाइन के नीचे ओपन होता है एंड ब्रेकआउट देखने को मिलता है आपको ऊपर की साइड में, तो फिर आप लोग यहाँ पे 328 के ऊपर में बाई कर सकते हैं एंड आपका टारगेट रहेगा दोस्तों 333 का। ये जो रेजिस्टेंस जोन है इसके आसपास में आप लोग कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए इसको ट्रैक कर सकते हैं बीपीसीएल को। लास्ट हमारा इंट्राडे स्टॉक रहेगा दोस्तों ग्रासिम इंडस्ट्री का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ऊपर की साइड में देखिए रेजिस्टेंस जोन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे भी रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है और रेजिस्टेंस जोन के आसपास में इसने क्लोजिंग दी है। कंटिन्यू तीन से चार कैंडल फिफ्टीन मिनट की यहाँ पे बनाई है दोस्तों। तो कहीं ना कहीं मार्केट ऊपर की साइड में ब्रेकआउट करने के लिए रेडी है ग्रासिम इंडस्ट्री में, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है 1620 के लेवल को ब्रेक करता है तो फिर आप लोग यहाँ पे बाइंग साइड के लिए जा सकते हैं एंड आपका जो टारगेट रहेगा दोस्तों सोलह सौ चालीस रुपये का आप लोग यहाँ पे मैक्सिमम टारगेट ले सकते हैं। बीस रुपये का टारगेट आपको ग्रासिम इंडस्ट्री में इस जोन में देखने को मिल सकता है, जो एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे देखिए ये एक सेलिंग एरिया है दोस्तों। यहाँ पे मार्केट ने दो तीन बार रेजिस्टेंस ले लिया है और इसको ब्रेकआउट कर सकता है, तो फिर आप लोग यहाँ पे ग्रासिम इंडस्ट्री को ज़रूर ट्रैक कर सकते हैं फॉर बाइंग साइड के लिए। सो दोस्तों ये है nifty और bank nifty के एनालिसिस, साथ में कुछ इंट्राडे ब्रेकआउट stocks. हमारी एनालिसिस आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहो, कमाते रहो, खुश रहो।